Hello friends, welcome back to our channel Guruji Uttarakhandi. और जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों कि हमारा एक कोर्स अकाउंटेंट क्लर्क का ऑलरेडी चल रहा है और उसकी अच्छी सक्सेस के बाद हमने एक और कोर्स लॉन्च करने जा रहे हैं यहाँ पे, जिसका नाम है एल टी कॉमर्स। तो आज इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं कि एल टी कॉमर्स का सिलेबस क्या क्या है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, एल टी कॉमर्स का सिलेबस देख लेते हैं। तो दोस्तों पहले मैं आपको बता दूं, ये एल टी कॉमर्स का जो एग्ज़ाम होगा ये हंड्रेड मार्क्स का एग्ज़ाम है। तो सौ मार्क्स का एग्ज़ाम होगा, जिसमें से कि थर्टी जो हैं, थर्टी मार्क्स हैं आपके टीचिंग एप्टीट्यूड के, जो आप बीएड वगैरह में पढ़ते हैं और जो बीएड में बताया जाता है उससे रिलेटेड चीज़ें आएंगी थर्टी मार्क्स की। अब थर्टी के बाद बचे सेवेंटी मार्क्स। सेवेंटी मार्क्स जो हैं आपके सब्जेक्ट के हैं, कॉमर्स के, तो सेवेंटी मार्क्स का आपको कॉमर्स पर से पूछा जाएगा। और इस सेवेंटी के भी दो पार्ट्स हैं, एक ट्वेंटी एट और एक फोर्टी टू। ट्वेंटी एट मार्क्स का दोस्तों आपको इंटर लेवल का पूछा जाएगा, जो कि ट्वेल्थ लेवल का होता है। तो ट्वेल्थ लेवल की कॉमर्स आपको अट्ठाईस नंबर में पूछी जाएगी, जबकि ग्रेजुएशन लेवल पे आपको फोर्टी टू मार्क्स का पूछा जाएगा, जो आप ग्रेजुएशन में पढ़ते हैं, जो कि आपने बी कॉम में पढ़ा होगा। ये आपसे पूछा जाएगा फोर्टी टू मार्क्स का। अब देख लेते हैं दोस्तों इस सिलेबस की डिटेल्स क्या क्या हैं, क्या क्या इसमें आने वाला है। तो सबसे पहली हेडिंग जो है फाइनेंशियल अकाउंटिंग। आपको साइड में एक बहुत ही छोटा सा सिलेबस दिया हुआ है, लेकिन ये बहुत डिटेल्ड है आगे। फाइनेंशियल अकाउंटिंग में क्या आने वाला है दोस्तों, जो भी आप अकाउंट्स प्रिपेयर करते हो, वाउचर से लेके अकाउंटिंग में जो भी चीज़ें आपने पढ़ी हैं, वो लगभग काफ़ी हद तक सारी फाइनेंशियल अकाउंटिंग में आ जाती हैं। जो आपने इलेवेंथ के लेवल पे पढ़ा है, ट्वेल्थ के लेवल पे पढ़ा है, जर्नल, लेजर, ट्रायल बैलेंस, जो भी सारी चीज़ें हैं वो आपकी फाइनेंशियल अकाउंटिंग में आ जाएंगी। जो दूसरा हेड है वो है एडवांस फाइनेंशियल अकाउंटिंग। तो दोस्तों एडवांस फाइनेंशियल अकाउंटिंग में क्या आता है, इसमें कुछ स्पेशल अकाउंट्स आते हैं, जैसे कि डेप्रिसिएशन अकाउंट, बैंक रिकंसिलेशन और आपके पार्टनरशिप के अकाउंट्स हो गए, कंपनी के अकाउंट्स हो गए, वो सारे अकाउंट्स जो प्रिपेयर करने हैं कैसे, वो इसके अंदर आते हैं एडवांस फाइनेंशियल अकाउंटिंग में। जो थर्ड है आपका वो है कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग। ये जो है दोस्तों ये भी आपका ग्रेजुएशन के लेवल का है, बीकॉम में आपने पढ़ा होगा। कॉस्ट अकाउंटिंग क्या होती है, जिसमें cost sheet, types of cost, ये सब चीज़ें आती हैं। और मैनेजमेंट अकाउंटिंग भी बीकॉम लेवल का ही है, तो इसको डिटेल में आपको बीकॉम वाली बुक से पढ़ना पड़ेगा। फोर्थ है आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट एंड टैक्सेशन। तो इसमें आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट जो कि थोड़ा थ्योरी सब्जेक्ट ही रहता है, और टैक्सेशन तो आपका जो बीकॉम लेवल का है वो ही आपको पढ़ना है। और लास्ट है आपका कुछ टॉपिक्स बताए गए हैं इसमें, जैसे कि money, banking, insurance, auditing, लॉ और इकोनॉमिक्स। तो ये सारे टॉपिक्स भी आपको कवर करने हैं। इसमें मनी में आपको मनी, उसके टाइप्स, उसके फंक्शंस और वो सब चीज़ें पढ़नी है। फिर बैंकिंग आ जाएगा आपका, बैंकिंग में आपको पढ़ना पड़ेगा जो पूरे कंट्री का बैंकिंग सिस्टम है, कमर्शियल बैंक्स, कोऑपरेटिव्स और आरबीआई, ये सब कैसे काम करते हैं वो आप बैंकिंग में पढ़ोगे। फिर इंश्योरेंस, इंश्योरेंस के टाइप्स हो गए अलग अलग टाइप के, और इंश्योरेंस के प्रिंसिपल्स हो गए, जो भी चीज़ें हैं इंश्योरेंस में। फिर ऑडिटिंग आता है आपका, ऑडिटिंग में आपका चेकिंग ऑफ अकाउंट्स आता है कि आप अकाउंट्स को कैसे चेक करोगे कि वो प्रॉपर ऑर्डर से बने हैं कि नहीं बने हैं। और लास्ट सॉरी सेकंड लास्ट आपका लॉ है, फिर है इकोनॉमिक्स। लॉ में जो भी आपने ग्रेजुएशन लेवल तक लॉ पढ़ा है, जो मर्केंटाइल लॉ वगैरह होता है, बिजनेस लॉज बेसिकली जो होते हैं, वो इसमें पूछे जाएंगे आपको कॉमर्स से रिलेटेड। और इकोनॉमिक्स का पार्ट आपका वही ट्वेल्थ लेवल का और जो थोड़ा बहुत आपका ग्रेजुएशन में आता है वो सब पूछा जाएगा। तो ये दोस्तों इसका एक डिटेल्ड सिलेबस है, इसको आपको बहुत डिटेल में पढ़ना है। बहुत शॉर्ट दिया गया है साइट पे भी, लेकिन ये बहुत डिटेल में आपको ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन के लेवल तक का पूरा पढ़ना है, जिसमें ट्वेल्थ का मैंने आपको बताया कि 28 मार्क्स का आएगा और ग्रेजुएशन लेवल का 42 मार्क्स का आएगा। तो 70 मार्क्स आपके पूरे कॉमर्स के रहेंगे ही। और दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारा ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो आप Vedashree learning app play store से डाउनलोड कर सकते हैं और इसका डिटेल्स आगे की सारी हम पढ़ेंगे उसी ऐप में। Thank you.